आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Question is number of kingdom in five kingdom classification that have eukaryotic autotrophs organism. Given question में बताना है कि फाइव kingdom classification system में नंबर ऑफ kingdoms कितने हैं जिनके अंदर eukaryotic autotrophs organism रखे गए हैं। अब यहाँ अगर हम फाइव kingdom सिस्टम की बात करें तो फाइव kingdom सिस्टम को प्रपोज किया था साइंटिस्ट विटाकर ने। ओके, और इस फाइव kingdom classification सिस्टम को दिया गया था इन द ईयर ऑफ 1969 में। अब इस five kingdom system of classification में सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म को डिवाइड किया गया था टोटल पाँच kingdom में। ओके, फाइव kingdom में इनको क्या किया है, क्लासीफाई किया गया है। सो, यहाँ पर सबसे पहला जो kingdom है हमारा वो हो जाएगा मोनेरा। ओके, पहला kingdom है मोनेरा। मोनेरा kingdom की अगर हम बात करें तो इनके अंदर रखे गए हैं सभी प्रोकैरियोट्स। ओके, इनके अंदर रखे गए हैं सभी प्रोकैरियोट्स और ये सिंगल सेल्ड यानी यूनिसेलुलर होते हैं। ओके, सिंगल सेल्ड या फिर हम इनको यूनिसेलुलर कह सकते हैं और इनके अंदर रखे जाते हैं सभी तरीके के बैक्टीरिया। अब लेकिन यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो क्वेश्चन में हमें eukaryotic autotrophs की बात करनी है। सो मोनेरा यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल गलत हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। सेकंड kingdom की अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा हमारा क्या, प्रोटिस्टा। ओके, अब प्रोटिस्टा kingdom में जितने भी लिविंग रखे गए हैं वो सभी यूकैरियोट्स हैं। ओके, वो सभी क्या हैं, यूकैरियोट्स हैं, लेकिन ये क्या है, यूनिसेलुलर है यानी सिंगल सेल्ड है। ओके, अब यहाँ पर देखा जाए तो इनमें कुछ ऐसे भी लिविंग होते हैं जो अपना फूड खुद सिंथेसाइज करते हैं यानी ऑटोट्रॉफिक होते हैं। सो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ये अपने फूड को खुद सिंथेसाइज करते हैं, ये होते हैं हमारे autotrophs. अब यहाँ पर अगर हम एग्जाम्पल लेके चलेंगे तो ये हो जाएगा हमारा क्या, एल्गी। सो यहाँ पर हमें eukaryotic autotrophs ऑर्गेनिज्म बताने हैं। सो प्रोटिस्टा हमारा यहाँ पर एक सही आंसर हो सकता है इसका। ओके, थर्ड kingdom की अगर हम यहाँ पर बात करेंगे तो तीसरा जो kingdom है वो है फंजाई। ओके, अब फंजाई तो हमारे autotrophs होते नहीं हैं क्योंकि ये अपने फूड के लिए दूसरों पर डिपेंड करते हैं, तो ये होते हैं हमारे क्या, हेटेरोट्रॉफ्स। सो यहाँ पर ये भी क्या हो गया, रॉन्ग। जैसे कि हमने बताया ये भी अपने फूड के लिए दूसरों पर क्या कर रहे हैं, डिपेंड कर रहे हैं, autotrophs ये होते नहीं हैं, तो हमारा ये भी रॉन्ग हो गया। नेक्स्ट kingdom की अगर हम बात करेंगे तो नेक्स्ट kingdom हमारा है प्लांटी। ओके, अब प्लांटी kingdom को अगर हम देखें तो इसमें हम प्लेस्ड करते हैं सभी तरीके के प्लांट्स को, ओके। और हमें पता है प्लांट्स हमारे होते हैं यूकैरियोट्स, ओके। प्लांट्स क्या होते हैं? यूकैरियोट्स होते हैं। और इनके अंदर एबिलिटी होती है कि ये अपना फूड खुद सिंथेसाइज कर सकते हैं, यानी फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के थ्रू अपना फूड खुद बना सकते हैं। सो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि प्लांट्स जो हमारे होते हैं ये होते हैं autotrophs, ओके। प्लांट्स होते हैं autotrophs. सो यहाँ पर हमारा ये सही हो जाएगा। नेक्स्ट kingdom की अगर हम यहाँ पर बात करेंगे, fifth kingdom that is Animalia, okay. Animalia kingdom की अगर हम यहाँ पर बात करें तो इनके अंदर प्लेस्ड किया गया है सभी तरीके के एनिमल्स को, ओके। और हमें पता है जो एनिमल्स होते हैं इनके पास एबिलिटी नहीं होती है कि ये अपना फूड खुद सिंथेसाइज करे, सो ये अपने फूड के लिए डिपेंड करते हैं दूसरों पे। सो यहाँ पर ये भी हमारे autotrophs नहीं होते हैं। इस क्वेश्चन के लिए अगर हम अपना क्वेश्चन देखेंगे तो कह रहा है कितने kingdom ऐसे हैं फाइव kingdom classification system में जिनके पास eukaryotic autotrophs हैं, ऑर्गेनिज्म हैं यहाँ पर। तो यहाँ कौन-कौन से दो kingdom हो गए? प्रोटिस्टा, ओके, प्रोटिस्टा एंड दूसरा कौन सा हो जाएगा हमारा? प्लांटी। ये टोटल दो kingdom है, ओके।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।